नवस्कार दोस्तों मैं हूँ दीपक सिंग डैनिकर दमाचार से जम्मू में आर्मी और केवी स्कूल को बंद करने के निर्देश जो है वो दे दिये गए है जानकारी हमारे पास पहुंच रही है कि आर्मी स्कूल और केवी स्कूल जो है उन्हें बंद किया जा रहा है 27 तारि इसके पीछे का कारण क्या है यह थोड़ा सा हम आपको जानकारी देते हैं जो जानकारी है उसके मताबिक आतंकी घड़नाओं को देखते हुए यह फैसला लिया गया है और पिछले कुछ समय से देखें तो लगातार जम्मू कश्मीर के अंदर आतंकी घड़नाय बढ़ती जा रही है यह सिल्शला थमने का नाम नहीं ले रहा है और बढ़ती हुई आतंकी घड़नाओं को देखते हुए यह फैसला लिया गया है और दो दिनों में भी आर्लाइन माध्यम से स्कूल जो है वो स्कूल की पढ़ाई जो है वो चलती रहेगी नो जून को रियासी में आ में फ्रोत्री हुई है आतंकी घडराउ में मिए और उसके पार इसला लिया गया गया तो यह जो यह जो निरने लिया गया है उससे यह क्यों लिया गया और किन स्कूलों के उप्मत को बंद करने का निर्देश है तो जानकारी यह है कि जम्मू और पठानकोट राष्टर राजमार्ग के किनारे जो स्कूल है उनको बंद करने का निर्देश लिया गया उसमें आर्मी स्कूल सांबा हो गया केंद्रिय विदिय अले सांबा हो गया आरमी स्कूल रत्रू चक हो गया और इसके अलाबा और भी कही जानि के जम्मूंप और पतां को राश्रा राजमार के उपर जिसने भी स्कूल है आरमी और के वी उनको बंद करने का निर्देश दिया गया है और 27 तारिक तक ये बंद रहेंगे सुरक्षा के दृष्टिकों से ये फैसला लिया गया है जो आतंग की गटनाएं बड़ी है उसको लेकर ये फैसला लिया गया है और 27 तारिक तक ये स्कूल बंद रहेंगे आनलाइन माद्यम से पढ़ाई चलती रहेगी ये निरने का उदेश है बच्चों शिक्षकों और स्कूल के स्काप को खत्रे से जो खत्रा दिख रहा है को इनपूट होगा शायद उसकी बज़ा से ये फैसला लिया गया है तो इसमें बहुत बड़ी ख़बर है आर्मी स्कूल और के भी स्कूल को बंद करने के निर्देश दो दिये गाएं दो दिन के लिए बंद रहेंगे और इसमें भी ये बताया गाया कि जम्बू पठान को राष्ट राजमार्ग के ओपर ये स्कूल जो है वह स्कूल कुस्ट मैंचन किया है जानकारी हमारे पास है आर्मी स्कूल सामबा हो गया जैसे केंद्रिय विद्याले है सामबा इसके अलावा को रतनुचक कालुचक और भी कई स्कूल जो है इनको बंद करने के निर्देश है इस ख़बर के उपरा आपको प्रतिक्विया रखें और देखें रहें जाने करता हमजार मुझे और मेरे सोगी अरुन कुमार को देंजाज अश्कार